दोस्तों, क्या आप PhonePe एप्लीकेशन का इस्तेमाल करना चाहते हैं और आपके पास एटीएम कार्ड नहीं है? तो अब PhonePe के अंदर एक नया अपडेट आ गया है। तो अब आप अपने PhonePe एप्लीकेशन को bina atm card के भी इस्तेमाल कर सकते हैं और आप पैसे ट्रांसफ़र कर पाएंगे और आप अपना UPI पिन सेट भी कर पाएंगे। तो इस वीडियो को आप ध्यान से देखिए, तभी आपको पता चलेगा कि आखिरकार PhonePe को आप bina atm card से कैसे चला सकते हैं, कौन सा नया अपडेट आया है जिसकी मदद से आप इसे इस्तेमाल कर सकते हैं। तो इस वीडियो को आप ध्यान से देखते रहिए और आपको पता चल जाएगा। सबसे पहले आपको PhonePe एप्लीकेशन download करना होगा। वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको लेटेस्ट वर्जन का लिंक मिल जाएगा, आपको उस लिंक पर क्लिक करके download कर लेना है। अगर आपने पहले से download किया है तो आपको उस पर लॉन्ग प्रेस करना है। यहाँ पर आपको डिलीट का या अनइंस्टॉल का ऑप्शन मिलेगा और आपको उसे अनइंस्टॉल कर देना है। वीडियो के डिस्क्रिप्शन में जो लिंक मिलेगा उस लिंक पर क्लिक करिए। अगर आप वहां से download करेंगे तो लेटेस्ट वर्जन download होगा। download करने के बाद account बनाएंगे और account बनाने के बाद जब आप किसी को भी पैसा ट्रांसफर करेंगे तो वहां पर आपको cashback भी मिलेगा पचास रुपये का पहली बार में। तो अब आपको लिंक से download कर लेना है। download करने के बाद आपको फिर अपना PhonePe ओपन करना होगा लेना है। जैसे आप PhonePe को ओपन करेंगे ऐसे तरीके से आपका PhonePe ओपन हो जाएगा। यहाँ पर आपको अपना मोबाइल नंबर डालना होगा जो आपके बैंक account में लगा होगा। तो हम यहाँ पर अपना मोबाइल नंबर डाल देंगे जो हमारे बैंक में लगा हुआ है। आपके मोबाइल नंबर पर एक ओटीपी आएगा, वो ओटीपी आपको यहाँ पर डाल देना होगा। जैसे आप ओटीपी डाल देंगे लॉगिन पर क्लिक करना है, नहीं तो आपका ऑटोमेटिक account यहाँ पर ओपन हो जाएगा। अब आपके सामने कुछ ऐसे तरीके से पेज आ जाएगा। यहाँ पर मिलेगा आपको अपनी डिवाइस की लोकेशन परमिशन चालू करना है, तो आपको यहाँ पर ये परमिशन अलाउ करना है। यहाँ से आपको ये परमिशन और आपको अलाउ पर क्लिक करना है। जैसे आप अलाउ पर क्लिक करेंगे आपका PhonePe account यहाँ पर बन जाएगा, जैसा कि आप देख पा रहे होंगे। अब आपको यहाँ पर अपना बैंक account ऐड करना होगा और आपके पास एटीएम कार्ड नहीं है, जैसे कि हमारे पास एटीएम कार्ड नहीं है फिर भी हम यहाँ पर अपना बैंक account ऐड करेंगे और आप पैसे ट्रांसफ़र करना चाहते हैं तो पैसे भी आप ट्रांसफ़र कर पाएंगे। यहाँ पर मिलेगा ऐड बैंक account, आपको इस पर क्लिक करना होगा। जैसे आप इस पर क्लिक करेंगे ऐसे तरीके से आपके पास पेज आ जाएगा। यहाँ पर आपका जो भी बैंक हो आपको बैंक यहाँ पर सर्च कर लेना है। तो हमारा जो बैंक है वो है पेटीएम पेमेंट बैंक, तो हम यहाँ पर अपना पेटीएम पेमेंट बैंक का सेलेक्ट करेंगे। जैसे हम इसे सेलेक्ट करेंगे, सेलेक्ट करने के बाद हमारा एसएमएस वेरिफिकेशन होगा और हमारे बैंक में एक एसएमएस सेंड किया जाएगा कि आपका जो account नंबर है, जो आपका मोबाइल नंबर है आपके बैंक में लगा है या नहीं। तो अभी आपको देखने को मिलेगा हमारा जो पेटीएम पेमेंट बैंक है वो यहाँ पर रजिस्टर हो गया। इसी तरीके से आपका भी बैंक यहाँ पर लिंक हो जाएगा। अब आपके पास एटीएम कार्ड नहीं है तो आप क्या करेंगे, तो यहाँ पर आपको सेट UPI पिन का ऑप्शन मिल रहा होगा। सेट UPI पिन हमारे पास आ रहा है रीसेट UPI पिन, क्योंकि मैंने इसका UPI पिन बना लिया है bina atm card के। तो अब आपको बताएंगे कैसे आप बनाएंगे। तो आपको यहाँ पर रीसेट यानी कि सेट मिल रहा होगा, तो आपको सेट पर क्लिक करना है। हम यहाँ पर रीसेट पर क्लिक करते हैं। जैसे आप सेट UPI पिन पर क्लिक करेंगे, अब इसके अंदर एक नया अपडेट आ गया है, जैसा कि आप देख पा रहे होंगे। यहाँ पर आपके सामने दो ऑप्शन मिल जाएंगे, जैसा कि आपको देखने को मिल रहा होगा।
Aadhaar number link with bank, यानी कि अगर आप अपने आधार से यूपीआई बनाना चाहते हैं तो अब आप बना सकते हैं। PhonePe के अंदर एक नया अपडेट आ चुका है, तो आपको यहाँ पर अपना आधार कार्ड सेलेक्ट करना होगा, प्रोसीड पर क्लिक करना है। जैसे आप प्रोसीड पर क्लिक करेंगे, थोड़ा सा आपको यहाँ पर वेट करना होगा। यहाँ पर आपको अपने आधार के सबसे पहले के छः अंक फिलअप करना होगा, तो हम यहाँ पर डाल देते हैं। जैसे आप यहाँ पर अपने आधार कार्ड के सबसे पहले के छः अंक फिलअप करेंगे, प्रोसीड पर क्लिक कर देना है। जैसे आप प्रोसीड पर क्लिक करेंगे, आपके सामने इसी तरीके से पेज आएगा, आपके आधार से एक ओटीपी आएगा, ओटीपी आज ऑटोमेटिक यहाँ पर फिलअप हो जाएगा। उसके बाद राइट करेंगे, राइट करने के बाद आपके पास बैंक की तरफ से एक ओटीपी आएगा, वो आपको ओटीपी यहाँ पर फिलअप करना होगा। तो अभी अभी हमारे पास बैंक की तरफ से ओटीपी नहीं आया हुआ है, तो जैसे हमारे पास ओटीपी आ जाएगा उसके बाद हम यहाँ पर क्या करेंगे, ओटीपी को फिलअप करेंगे। ओटीपी फिलअप करने के बाद फिर आपका आगे का प्रोसेस आ जाएगा और एक अपना नया UPI पिन सेट कर पाएंगे। तो हमारा बैंक का ओटीपी आ गया और हम यहाँ से ओटीपी को ऑटोमेटिक फिलअप हो गया, राइट करेंगे। राइट करने के बाद हमारे सामने ऑप्शन आ चुका है set four digit UPI pin. यहाँ पर आपको अपना जो भी UPI पिन सेट करना चाहते हैं डालेंगे, वही अपना UPI पिन कंफर्म करेंगे और यहाँ से आप राइट करेंगे और आपका बैंक का UPI पिन सेट हो जाएगा bina atm card के। तो हम यहाँ से बैक आ जाते हैं क्योंकि हमें सेट नहीं करना है, मैंने पहले से सेट करके रखा हुआ है। बस मैंने आपको दिखाया हुआ है कि यहाँ पर एक नया ऑप्शन ऐड हो गया है। इस ऑप्शन का यूज करके अपना UPI पिन बना लेंगे। अब आप किसे भी पैसा भेजना चाहते हैं तो आसानी से आप भेज सकते हैं। जैसे आप भेजना चाहते हैं किसी के मोबाइल नंबर में या बैंक अकाउंट में, तो हम यहाँ से टू कॉन्टैक्ट पर क्लिक करेंगे। जैसे हम भेजना चाहते हैं, यहाँ पर एक अकाउंट होगा कुलदीप के नाम से, इस पर हम पैसा भेजना चाहते हैं। जैसे हम भेज देते हैं यहाँ पर एक रुपये, तो जितना आप भेजना चाहते हैं उतना भेज सकते हैं। और आपको जैसे एक रुपये भेज देंगे, आपका यहाँ पर जो PhonePe account होगा वो एक्टिवेट हो जाएगा। पे पर क्लिक करेंगे और यहाँ पर अपना UPI पिन डाल देंगे जो आपने बनवाया हुआ है, यानी कि आपने बनाया हुआ है। राइट करेंगे, जैसे आप राइट करेंगे आपका पेमेंट यहाँ पर सक्सेसफुल हो जाएगा, जैसा कि आप देख पा रहे होंगे। तो मैंने यहाँ पर पेमेंट कर दिया है। इसी तरीके से आप भी कर सकते हैं। उसके बाद मोबाइल रिचार्ज कर सकते हैं, यहाँ से बिजली का बिल यहाँ से भर सकते हैं। और अगर आप यहाँ पर गूगल पे का रिचार्ज करना चाहते हैं तो वो भी आप कर सकते हैं। सी ऑल पर क्लिक करके यहाँ पर सी ऑल पर क्लिक करेंगे, यहाँ पर मिल जाता है आपको गूगल पे का रिचार्ज करने का ऑप्शन और यहाँ से आप गूगल पे का रिचार्ज भी कर सकते हैं, फ्री फायर का रिडीम कोड बना सकते हैं। तो इसी तरीके से आप यूज कर सकते हैं। और आपको एक बात को ध्यान रखना है कि यह जो आपका यूपीआई है ये कुछ बैंकों में अभी एक्टिवेट हुआ है PhonePe की तरफ से, यानी कि कुछ बैंकों में आधार कार्ड से अभी ये बनना चालू हुआ है। तो सबसे पहले आपको जाना होगा एक बार गूगल पर। जैसे आप गूगल पर जाएंगे, गूगल पर जाने के बाद यहाँ पर आपको सर्च बार पर क्लिक करना है। यहाँ पर आपको सर्च करना होगा, यहाँ पर आपको सर्च कर लेना है आधार यूपीआई और उसके बाद बैंक और लिस्ट। जैसे आप सर्च करेंगे आधार यूपीआई बैंक लिस्ट तो आपके सामने सारी की सारी बैंक अकाउंट आ जाएंगे कि किस किस बैंक अकाउंट में आधार कार्ड से अपना UPI पिन बना सकते हैं। तो इसी तरीके से अपना UPI पिन बना लीजिए bina atm card के। और वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको PhonePe एप्लीकेशन का लिंक मिल जाएगा, यहाँ से आप download करिए। Download करने के बाद जब आप इसमें अकाउंट बनाएंगे और पहला ट्रांजेक्शन करेंगे या मोबाइल रिचार्ज करेंगे तो आपको पचास रुपये का cashback मिल जाएगा। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, इस वीडियो के लिए इतना ही।